हाउ रूफीक्स सेमसंग एएट प्लस नमस्कार दोस्तों सुवागर अब सभी का तेकर आज यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के इस डिवाइस पर आप एप इंस्टॉल प्रॉब्लम सॉल् है आपके डिवाइस इस तोरेश फूल हो सकते हैं सारे साथ आपके जो डिवाइस उसमें कई सरा अप्लिकेशन अलरी इंस्टॉल हो चुके होंगे उसके वज़े से हो सकते या फिर दोस आप जिस प्लेटफरम से डाउनलोड करना चाह रहा है उसके परमिशन अपने अलाउ का सॉलिशन आपको इस वीडियो पर मिल जाएगा तो वीडियो के सारां तक बने रहे है साथे साथ अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखाए तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकोन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पैसा कामाना चाहते ही तो डिस्क्रिप्शिन पर उसका लिंक आपको मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या होगा अगर आप आपको जो है यह प्रॉब्लेम आ रहा है तो आप चेक करें आपके डिवाइस स्टोरेज फूल है या फिर कितना को निजिम हो गया है ठीक है तो आपके जो स्टोरेज है एट लिस्ट यहाँ पर आप फ्री आप करें ठीक है जितने एंबी या फिर जितने साइस का आप कि मोबाइल पर अप्लिकेशन है जो कि आपने इंस्टॉल कर रखा है तो उनको आप अनिस्टॉल कर सकते हैं ठीक है डिवाइस खेश उन सब को भी आप क्लीन अप कर सकते हैं तो उसके बाद जाके दोस्तों जब आपका स्टोरेजिस पर फ्री हो जाएगा तब आप डाउन सब्सक्राइब करने की कोशिश करें हो जाएगा प्रॉब्लिम फिक्स्ट ठीक है और दोस्तों यहाँ पर मान लिजिए आप प्लेश्टोर से इंस्टॉल करना चाहरा है लेकिन नहीं हो रहा है तो आपको सबसे पहले प्लेश्टोर के प्रोफाइल में जाना है सेटिंग पर क्लिक करना है और उसके बाद प्लेश्टोर बरजिन पर वान टेप कर दे तो सेटिंग पर जाए स्ट्रॉल डाउन करें और एप्स को ओपिन कीजिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है गूगल प्ले सर्वेस पर जाए इस तोरेज पर क्लिक कीजिए और मेनेच इस तोरेज पर जाके इसका जो डेटा है दोस्तों उसको क्लीन अप कर द दीजिए और उसके बाद डिवाइस को रिस्टार्ट करते हुए इंटरनेट कनेक्शन को इनेवल करें और उसके बाद चेक करके देखें आपके जो इश्यू है आपके जो प्रॉब्लम है डेफिनेटली इतना में फिक्स्ट हो जाएगा ठीक है दोस्तों यहाँ पर अगर या फिर प्लेश्टोर में लोगिन करके रखते तो आपको वह जीमेल एकाउंट या फिर आपके जो गूगल एकाउंट है उसको रिमूफ करके रिएड करके देखने तो उससे भी आपका काम बन जाएगा सारे सार आपके डिवाइस सोफ़र अपडेट नहीं है तो प्राइगे से जाके आपका प्राब्लेम फिक्स हो जाएगा उमीद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो प्सेने होगा तेंक्स वराचिंग